अच्छा, ये राजश्री के साथ काम नहीं कर रही मैं। मुझे तीन महीने के बाद पता चला कि मैं राजश्री के साथ काम नहीं कर रही। तो इसको आप नादानी, बेवकूफ़ी कुछ भी कह सकते हैं। तुम क्या करोगी मुंबई जाके, तुम कहाँ एक्टिंग करोगी? तो मैंने बोला मैं रीमा लागू की छुट्टी करने जा रही हूँ। तो क्या हुआ, उन्होंने बोला कि मैम हम आपको साढ़े सात हज़ार रुपये देंगे। तो मैंने बोला बस। लकीली मुझे विदाई का ऑफ़र आया। जो पहला ऑफ़र मुझे राजश्री से आया, राजश्री से मुझे कॉल आया कि आपको बुलाया है एक सीरियल के लिए। और मैंने कहा वाह क्या बात है। मैं भागी भागी गई राजश्री माई, मतलब हमने सिनेमा जो होता है ना, जब जब से आ, आ, मैंने प्यार किया, आ, हम आपके हैं कौन, इस तरह की जो फिल्म्स हैं जिनको देख देख के हम आज भी अगर वो टीवी पर दिख जाए तो हम पूरी ख़त्म करके ही उठेंगे उसको। तो वो सब देखते थे। तो बड़ी इच्छा थी राजश्री के साथ काम करने की। और मैंने एक दिन बोला भी था, किसी ने बोला कि तुम मुंबई क्या करने जा रही हो? तो क्योंकि उस समय तो टीवी वगैरह सब गोरे चिट्टे और बहुत ही मेकअप और you know you should be very good looking, तो ऐसे इसीलिए सवाल कर लिया होगा भाई तुम क्या करोगी मुंबई जाके, तुम कहाँ एक्टिंग करोगी? तो मैंने बोला मैं रीमा लागू की छुट्टी करने जा रही हूँ। मेरे मुंह से निकला ये, क्योंकि she was my favourite actress. तो क्योंकि मैंने सोचा वो जिस तरह की माँ का रोल वो करती हैं मैं करूँगी, और मुझे नहीं मालूम था कि विदाई में आलोकनाथ के साथ मैं कास्ट होंगी। <laughs> तो तो कई बार कही हुई चीज़ें सच निकल आती हैं। और तो मैं मुझे बहुत अच्छे किरदार मिले। और टेलीविज़न में मुझे बहुत ज़्यादा वेराइटीज़ जिसको आप कह सकते हैं ना, वेरिएशंस मिले। एज एन एक्टर मुझे चुनौतियाँ मिली टेलीविज़न में, आज भी मिल रही हैं। तो मुझे जब बुलाया तो मैं गई और मैं मिली और मेरा ऑडिशन हुआ और उन्होंने बोला कि मैम आपको बताएंगे हम। मैंने कहा ठीक है, मैं दिल्ली आ गई। मुझे आ, कुछ सात आठ दिन के बाद फ़ोन आया कि मैम आप आ जाइए और कॉन्ट्रैक्ट साइन करना और पैसे वैसों की बात करनी है। तो मैंने कहा ठीक है। आ, तो उन्होंने मुझे एड्रेस भेजा जो अंधेरी का था। तो मैंने सोचा पहले तो मैं राजश्री ऑफिस गई थी दादर, अभी अंधेरी क्यों? तो फिर मैंने सोचा कि हो सकता है टेलीविज़न के लिए यहाँ पर ये आ, मतलब ऑफिस हो। मैं चली गई और विवेक थे वहाँ पर और राजन साही थे। तो तो उन्होंने बोला मैम आपको सिलेक्ट कर लिया यही है। मैंने कहा thank you, thank you so much. पैसों की बात हुई, मैंने कहा जो भी आ, मतलब ठीक है, जो भी पैसे आप दे रहे हैं, तो वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है पैसों की, मैं आपको बताना चाहूँगी। तो क्या हुआ, उन्होंने बोला कि मैम हम आपको साढ़े सात हज़ार रुपये देंगे।
तो मैंने बोला बस। तो कहते हैं मैम ठीक है आप, हम आपने चक दे की है लेकिन अभी आ, हमारा इतना बजट नहीं है। मैंने कहा नहीं साढ़े सात तो बहुत कम होंगे, प्लीज़ थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। तो कहते हैं, मैंने कहा नहीं नहीं इसमें तो मैं मेरा बिल्कुल नहीं हो पाएगा। तो उन्होंने बोला ठीक है टेन थाउजेंड देते हैं आपको। मैंने ऐसे बस कुछ कैलकुलेट किया, मैंने कहा कर लो विभा, कुछ काम मिल रहा है कर लो, अभी कुछ काम नहीं मिल रहा चक दे के बाद। मैंने हाँ कर दी और उसके बाद हमारी शूटिंग शुरू हो गई। तो मुझे नहीं पता था कि ये राजश्री है नहीं है, क्योंकि मैंने कभी सीरियल वो डायरेक्टर्स कट वो ऊपर मैंने पढ़ा भी नहीं क्या है, सिर्फ इतना पढ़ लिया मेरे कितने दिन, मेरे किसी ने मुझे बताया था कितने दिन लग रहे हैं, कितने पैसे लग रहे हैं, तुम्हारा रोल क्या है, बस ये चेक कर लेना तुम। मैंने चेक किया, साइन वाइन किया, शूटिंग शुरू हो गई, शुरू हो गई, एक महीना दो महीना, और मुझे कुछ एनर्जी से फेलोशिप मिलती थी, उसके कुछ पैसे मिल रहे, बंद हो गए। chak de india के भी आने बंद हो गए। मैंने कहा क्या भाइयों से उधार ले लिया, थोड़ा सा दे दो पैसा, जब पैसे आएंगे तो मैं तुम्हें वापस कर दूंगी, क्योंकि मेरा कुछ साढ़े सत्ताईस हज़ार अट्ठाईस हज़ार रुपये मेरा घर का खर्चा था। फिर उसके बाद मैंने कहा यार मैं प्रोड्यूसर से ही मांग लेती हूँ। मुझे मेरे को एक्टर ने बोला, मैंने बोला सर थोड़े से अगर मुझे पैसे दे दें, जब तक पैसे नहीं आते तो आप मेरा थोड़े थोड़े करके काट लेना। ये कितने चाहिए विभा? मैंने बोला तीस तीस साठ तीस नब्बे, एक लाख रुपए दे दीजिए। तीन, उन्होंने एक लाख रुपए दे दिया। मैंने दिया, मैंने कहा चलो thank God मेरा तीन महीने आराम से निकल जाएगा। फिर उसके बाद मेरी कुछ कैलकुलेशन चलती रही दिमाग में। फिर मैंने कहा एनीवेज चलो करते हैं, मज़ा आ रहा था। टेलीकास्ट हुआ, आ, मतलब बहुत ही हिट शो हो गया, नंबर वन शो हो गया। ये ये सब राजन सर ने बुलाया कि अभी तक मुझे चेक नहीं आया। राजन सर ने बुलाया कि विभा जी हमारा शो नंबर वन हो गया है और अभी तक किसी का पहला चेक नहीं गया, लेकिन मैंने अभी से पैसे बढ़ा दिए, इस महीने से आपके पच्चीस हज़ार। फिर उसके बाद पहला चेक आया। मैंने कुछ पच्चीस छब्बीस दिन शूटिंग की थी और मेरे था <laughs> दस हज़ार रुपये। मुझे चेक आया इनकम टैक्स काट के पता नहीं दो लाख बीस हज़ार तीस हज़ार। मैंने चेक मिला, रख लिया, मैं घर ले गई। मैंने पुरू को, पुरू चेक जमा करा था। मम्मी कितने का चेक मिला है? मैं कहा पता नहीं। मम्मी ये तो कुछ ढाई लाख के करीब है, ओवर टाइम भी था। हाँ ढाई लाख। मैं कहा ढाई लाख पागल हो, अच्छे से देखो पच्चीस तीस हज़ार हो। मैंने कहा नहीं पच्चीस हज़ार भी क्यों मिलेगा मुझे, मैंने तो इतने दिन, मैंने तो एक महीने का चेक है, मुझे तो, तो उस, हम गिनती गिन रहे एक ज़ीरो दो ज़ीरो तीन, हम बार बार हमने उसकी फ़ोटो खींची, दिल्ली भेजी कि <laughs> कितना अमाउंट है, पूछें, इससे अच्छा घर वालों से पूछ लो, बाहर बेइज्जती हो। इससे हमें पता चला ढाई लाख का चेक मिला। मैंने कहा शिट, गलती से चेक दे दिया है, ये किसी और का चेक है। मैं अगले दिन सर के पास गई, मैंने कहा सर ये चेक जमा नहीं कराया है, ईमानदारी देखो जमा नहीं कराया। मैं गई सर के पास, तो कहते विभा जी कुछ कम है। मैंने कहा सर ढाई लाख, हाँ आपने इतने दिन काम किया है और दस हज़ार रुपये पर डे। मैं कहा क्या पर डे? और मैं पर मंथ समझ के बैठी थी उसको, और आपने मेरा पच्चीस हज़ार रुपये पर डे कर दिया है अब। मैं कहा ओ गॉड, हम तो मतलब अमीर हो गए बहुत ज़्यादा। <laughs> तो ये कहानी थी। और ये राजन सर भी या मेरे जितने भी को एक्टर है, ये हर जगह सुनाते ये कहानी। फिर फाइनली कोई interview चल रहा था और मैंने बोला हाँ मैं राजश्री का शो कर रही हूँ विदाई। तो मेरी को एक्टर कहती है क्या बोल रहे हो आप, ये राजन साई का शो है, डायरेक्टर्स कट का है। मैंने कहा अच्छा, ये राजश्री के साथ काम नहीं कर रही मैं। मुझे तीन महीने के बाद पता चला कि मैं राजश्री के साथ काम नहीं कर रही। तो इसको आप नादानी, बेवकूफ़ी कुछ भी कह सकते हैं, पर राजश्री के साथ करना है, एक दिन ज़रूर करूँगी।